अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। इंग्लिश लैंग्वेज में जब हम किसी पर्सन की कही हुई बात को किसी दूसरे पर्सन तक कन्वे करते हैं तो उसके टू डिफरेंट वेज होते हैं, जिन्हें हम Direct Narration और Indirect Narration कहते हैं। इनको Direct Speech और Indirect Speech भी कहा जाता है। तो हमारा आज का lesson direct and indirect narration का फर्स्ट लेसन है और इस लेसन में हम Direct Speech और Indirect Speech का कंप्लीट इंट्रोडक्शन देखेंगे। और आज के लेक्चर में हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि Direct Speech और Indirect Speech क्या होते हैं और इनमें जो सेंटेंसेस लिखे जाते हैं उनकी स्ट्रक्चर्स क्या होती हैं, Direct Speech से Indirect Speech में कन्वर्ट करने के लिए जो बेसिक चेंजेस हैं वो क्या की जाती हैं। तो direct and indirect speech के कॉन्सेप्ट को अंडरस्टैंड करने के लिए हम यहाँ पे एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। सपोज मिस्टर अहमद जो हैं वो बात कर रहे हैं कि I write a letter, okay. तो मिस्टर अहमद की ये बात को जब हम आगे किसी दूसरे पर्सन तक कन्वे करेंगे तो हम उसको कैसे कन्वे कर सकते हैं? तो उसको कन्वे करने का एक तरीका ये है कि हम मिस्टर अहमद की इस कही हुई बात को एज इट इज़ आगे कन्वे कर दें, इसमें बगैर कोई चेंज किए हम आगे एज इट इज़ कन्वे कर दें। उसको फिर कैसे कन्वे करेंगे, तो उसके लिए क्या सेंटेंस बनेगा, उसको हम कैसे लिखेंगे? तो हम इसको इस तरह लिख सकते हैं कि Ahmed said I write a letter, ठीक है। तो इस सेंटेंस के अंदर हमने क्या किया है कि मिस्टर अहमद की कही हुई बात को एज इट इज़ आगे कन्वे कर दिया है, एज इट इज़ आगे रिपोर्ट कर दिया है। तो इस वे को हम क्या कहते हैं जी, Direct Speech या Direct Narration कहा जाता है। यानी जब हम किसी पर्सन की कही हुई बात को एज इट इज़ आगे रिपोर्ट कर देते हैं तो उसको हम Direct Speech या Direct Narration कहते हैं। अब Direct Speech में जो सेंटेंस आपके सामने यहाँ पे लिखा हुआ है तो इसके दो पार्ट्स हैं। तो देखें इसका ये जो फर्स्ट पार्ट है अहमद सेड, इसको हम रिपोर्टिंग स्पीच या रिपोर्टिंग क्लॉज कहते हैं। और इसका जो सेकंड पार्ट है जो कि इन्वर्टेड कॉमर्स के अंदर लिखा हुआ है, इसको हम reported speech या रिपोर्टेड क्लॉज कहते हैं। और ये जो कॉमर्स है इन्वर्टेड कॉमर्स भी इन्हें हम कहते हैं, कोटेशन मार्क्स भी कहते हैं और स्पीच मार्क्स भी इनको कहा जाता है। ओके, तो Direct Speech का जो सेंटेंस होता है उसके टू पार्ट्स होते हैं, एक उसका रिपोर्टिंग स्पीच होता है और एक उसका reported speech होता है। लेकिन बाज़ औक़ात ये होता है कि सेंटेंसेस में reported speech बाज़ औक़ात पहले लिखा होता है और रिपोर्टिंग स्पीच बाद में लिखा होता है। तो इस सेंटेंस को हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, I write a letter said Ahmed. तो अब यहाँ पे हमने reported speech को पहले लिख दिया है और रिपोर्टिंग स्पीच को बाद में लिख दिया। तो इस तरह से भी इस सेंटेंस को, Direct Speech के इस सेंटेंस को लिखा जा सकता है। अब ये तो था Direct Speech कि जिसमें हमने मिस्टर अहमद की कही हुई बात को एज इट इज़ आगे रिपोर्ट कर दिया।
ठीक है? लेकिन हम मिस्टर अहमद की बात को एक और डिफरेंट वे में भी आगे रिपोर्ट कर सकते हैं कि जिसमें हम मिस्टर अहमद की कही हुई बात को थोड़ा चेंज कर देंगे और उसको आगे कन्वे करेंगे। तो हम इस तरह से भी लिख सकते थे कि Ahmed said that he wrote a letter. तो यहाँ पे अब हमने क्या कर दिया, अहमद की कही हुई बात को उसमें थोड़ी चेंजेस करके आगे हमने रिपोर्ट किया है। तो अब ये जो वे है बात को आगे रिपोर्ट करने का, इसको क्या कहा जाता है जी? ये कहा जाता है indirect speech. ये इसको हम indirect Narration भी कहते हैं। तो indirect speech या indirect Narration के अंदर किसी की कही हुई बात के अंदर थोड़ी चेंजेस करके उसको आगे कन्वे करते हैं और उसको हम एक सिंपल या असर्टिव सेंटेंस की फॉर्म में आगे कन्वे करते हैं। तो Direct और indirect speech को हम फिर इस तरह डिफाइन कर सकते हैं कि in English language there are two ways of conveying the words spoken by one person to another person. These are direct speech and indirect speech. Okay, तो इंग्लिश लैंग्वेज में किसी पर्सन के स्पोकन वर्ड्स को, कहे हुए अल्फाज को जब हम आगे कन्वे करते हैं तो उसके टू डिफरेंट वेज जो हैं वो direct speech और indirect speech कहलाते हैं। In direct speech the actual words spoken by a person are conveyed to another person. तो direct speech में हम किसी पर्सन के जो एक्चुअल वर्ड्स हैं उनको आगे कन्वे करते हैं, रिपोर्ट करते हैं। जबकि indirect speech में हम क्या करते हैं, पर्सन की जो कहे हुए अल्फाज हैं उनमें हम थोड़ी बहुत चेंजेस करके आगे कन्वे करते हैं। So in indirect speech the words spoken by a person are slightly changed while conveying them to another person. Okay, तो ये है Direct और indirect speech. तो अब हम देख लेते हैं कि जब आप direct speech से indirect speech में कन्वर्ट करते हैं सेंटेंसेस को तो उनके अंदर क्या डिफरेंट चेंजेस जो हैं वो की जाती हैं। तो हम एग्जाम्पल के लिए कुछ सेंटेंसेस देख लेते हैं direct speech के और साथ साथ उनको indirect speech में भी कन्वर्ट करके देख लेते हैं और देखते हैं कि उनमें क्या बेसिक चेंजेस हैं जो की जाती हैं। तो फर्स्ट सेंटेंस मेरे पास जो direct speech का है वो ये है, she said to me I am ill. इस सेंटेंस को जब हम indirect speech में चेंज करेंगे तो ये क्या बन जाएगा, she told me that she was ill. तो ये indirect speech है इस सेंटेंस का। ओके, तो अब हम देखते हैं कि direct speech से indirect speech में कन्वर्ट करने के लिए इसमें क्या चेंजेस की गई हैं। तो देखें, सबसे पहले जो यूजुअली चेंज जो की जाती है इसमें वो ये है कि जो रिपोर्टिंग स्पीच है इसका जो वर्ब है यहाँ पे देखें सेड, सेड टू, ये रिपोर्टिंग स्पीच का वर्ब है, इसे हम रिपोर्टिंग वर्ब कहते हैं। तो सबसे पहले हमने रिपोर्टिंग वर्ब जो है इसको क्या करना है, चेंज कर देना है। तो रिपोर्टिंग वर्ब सेड टू को हमने किसमें चेंज किया, टोल्ड में, तो रिपोर्टिंग वर्ब चेंज हो गया। और उसके बाद फिर हमने कॉमर्स को रिमूव कर दिया है, ठीक है, कॉमर्स रिमूव कर दिए। और फिर उसके बाद हमने ये जो direct speech का सेंटेंस है जिसके ये दो पार्ट्स थे, एक रिपोर्टिंग स्पीच और दूसरा reported speech, इन दोनों को हमने आपस में एक कंजंक्शन के ज़रिए ज्वाइन कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे जो कंजंक्शन हम यूज़ कर रहे हैं वो क्या है, दैट। तो दैट कंजंक्शन यहाँ पे हमने यूज़ कर दिया दोनों पार्ट्स को ज्वाइन करने के लिए। और फिर उसके बाद आप देख सकते हैं कि प्रोनाउन की चेंजेस भी यहाँ पे हुई हैं। यहाँ पे जो प्रोनाउन आए था ये किस में चेंज हो गया, शी में, ठीक है, प्रोनाउन का चेंज हो गया। और उसके बाद अब देखें यहाँ पे एम एल, तो ये किस में चेंज हो गया, वॉज एल। तो हमने टेंस को भी चेंज कर दिया, प्रेजेंट टेंस को हमने पास्ट टेंस में चेंज कर दिया। तो इस तरह जब हम direct speech से indirect speech में कन्वर्ट करते हैं तो हमने प्रोनाउन की चेंजेस करनी होती हैं और, और प्रोनाउन की चेंज के साथ साथ टेंस का चेंज यूजुअली किया जाता है। जब बात पास्ट में होती है तो टेंस का चेंज किया जाता है। तो टेंस का चेंज तभी किया जाता है कि जब आपके पास ये जो रिपोर्टिंग स्पीच है ये अगर पास्ट टेंस में हो, पास्ट टेंस में हो तो तब हम indirect speech में कन्वर्ट करते हुए टेंस को चेंज करते हैं, अदरवाइज चेंज नहीं करते। तो इन सारी चेंजेस को हम वन बाय वन डिटेल से आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो जब आप direct speech से indirect speech में कन्वर्ट करते हैं तो आप यूजुअली रिपोर्टिंग वर्ब को चेंज कर देते हैं, आप कॉमर्स रिमूव कर देते हैं, ठीक है, और रिपोर्टिंग स्पीच और reported speech को हम यूजुअली किसी कंजंक्शन से ज्वाइन कर देते हैं, और प्रोनाउन की चेंज यहाँ पे होती है और उसमें टेंसेस की चेंज भी हो सकती है। तो इस तरह हम direct speech से indirect speech में कन्वर्ट करते हैं। तो और कोई सेंटेंसेस भी देख लेते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास एक सेंटेंस है, are you fine they said to be. तो ये direct speech का सेंटेंस लिखा हुआ है। इसको जब हम indirect speech में कन्वर्ट करेंगे तो ये सेंटेंस बन जाएगा they asked me if I was fine. तो देखें यहाँ पे जो रिपोर्टिंग स्पीच का वर्ब है, ठीक है, सेड टू, इसको अब हमने किस में चेंज कर दिया, आस्क्ड में चेंज कर दिया। और फिर अब रिपोर्टिंग स्पीच और reported speech को ज्वाइन करने के लिए यहाँ पे जो हमने कंजंक्शन यूज़ किया है, तो कंजंक्शन कौन सा यूज़ किया है, वो है इफ़, ठीक है। और प्रोनाउन का चेंज भी हो गया, यू जो है वो आई में चेंज हो गया और टेंस भी चेंज हो गया, प्रेजेंट टेंस से ये पास्ट टेंस में हो गया। तो ये डिफरेंट चेंजेस यहाँ पे हमने कर ली। इसी तरह थर्ड सेंटेंस है हमारे पास direct speech का, he said to me please help me. तो इसको जब हम indirect में कन्वर्ट करेंगे तो हम लिखेंगे he requested me to help her. तो यहाँ पे हमने सेड टू को किस में चेंज कर दिया, रिपोर्टिंग वर्ब को रिक्वेस्टेड में चेंज कर दिया, ठीक है। और यहाँ पे रिपोर्टिंग स्पीच और reported speech को हमने कंजंक्शन जिससे ज्वाइन किया वो है टू, ठीक है, और यहाँ पे हमने प्रोनाउन का चेंज भी कर दिया, मी प्रोनाउन जो है वो हर में चेंज हो गया। ठीक है, तो ये चेंजेस किन रूल्स के अंडर हुई हैं, वो रूल्स क्या हैं, इनको हम जो है वो नेक्स्ट लेक्चर्स में डिटेल से डिस्कस करेंगे। अभी आज के लेक्चर में हम सिर्फ वो चेंजेस आइडेंटिफाई कर रहे हैं जो कि होती हैं जब हम direct speech से indirect speech में कन्वर्ट करते हैं। एक और सेंटेंस है, he said I will be there tomorrow. तो ये direct speech का सेंटेंस है, इसको हम इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करेंगे तो क्या होगा, he said that he would be there the next day. तो देखें यहाँ पे हमने जो कंजंक्शन यूज किया है वो दैट है, प्रोनाउन का चेंज भी हो रहा है, will would में चेंज हो गया है, टुमारो जो है वो द नेक्स्ट डे में चेंज हो गया है, जिसको हम टाइम चेंज कहते हैं। तो टाइम का चेंज भी यूजुअली किया जाता है जब बात पास्ट टेंस में लिखी होती है, रिपोर्टिंग स्पीच पास्ट टेंस में होता है तो टेंस के साथ साथ टाइम का चेंज भी किया जाता है। तो इस तरह direct speech से indirect speech में जाते हुए प्रोनाउन का चेंज होता है, ठीक है, टेंस का चेंज होता है और टाइम का चेंज होता है। तो ये थ्री मेजर चेंजेस हैं जो की जाती हैं जब हम direct speech से indirect speech में कन्वर्ट करते हैं। ओके, तो फिर direct speech से indirect speech में कन्वर्जन के लिए क्या डिफरेंट चेंजेस हो सकती हैं? जब आप direct speech से indirect speech में कन्वर्ट करते हैं तो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि हम रिपोर्टिंग स्पीच का जो वर्ब है, रिपोर्टिंग वर्ब, उसको हम reported speech के अकॉर्डिंग चेंज कर देते हैं। Okay, so in the first step we change the reporting verb according to the reported speech. और फिर सेकंड स्टेप में हम क्या करते हैं, so we remove the inverted commas from the direct speech and replace them with an appropriate conjunction. तो फिर हम जो direct speech का सेंटेंस है उसके कॉमर्स को रिमूव कर देते हैं और उनको किसी कंजंक्शन से रिप्लेस कर देते हैं, उनकी जगह कोई कंजंक्शन यूज कर लेते हैं। और थर्ड चेंज क्या होती है कि we change the pronoun of the reported speech accordingly. तो reported speech के प्रोनाउन में जो चेंज है वो की जाती है। और फिर उसके बाद we change the tense of the reported speech accordingly if required. अब टेंस का चेंज भी किया जाता है अगर रिक्वायर्ड हो। उसकी रिक्वायरमेंट क्या है, जिस तरह अभी मैंने आपको बताया था, अगर रिपोर्टिंग स्पीच पास्ट टेंस में हो तो तब टेंस चेंज होता है, अदरवाइज ये चेंज नहीं होता। फिर फिफ्थ चेंज यहाँ पे जो की जाती है कि हमने टाइम का चेंज करना होता है। reported speech का जो टाइम है उसको अगर वो रिक्वायर्ड है, पास्ट टेंस में अगर रिपोर्टिंग स्पीच है तो हम reported speech के अंदर जो टाइम है उसको भी चेंज करते हैं। So these are the five basic steps to convert a direct speech into an indirect speech. और इसमें जो मेजर चेंजेस होती हैं वो क्या हैं, वो जिस तरह हमने देखा प्रोनाउन की चेंज होती है, टेंस की चेंज हो सकती है और टाइम की चेंज होती है। ठीक है, तो ये बेसिक चेंजेस होती हैं। और नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम इन चेंजेस को स्टडी करना स्टार्ट करेंगे और इन चेंजेस के लिए जो रूल्स हैं उनको सीखेंगे कि किन रूल्स के अंडर जो है वो ये चेंजेस की जाती हैं। So see you in the next lecture.